दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जो rabbit के newborn bunnies होते हैं, यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं जो पैदा होने से लेके और आने वाले 10 से 15 दिन उनके लिए बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं, क्योंकि इसी कंडीशन में काफ़ी सारे लोगों के पास जो है बहुत सारे बच्चे जो है मर जाते हैं। अब उसके बहुत सारे रीजन होते हैं क्योंकि वो प्रॉपर care नहीं कर पाते हैं। अब प्रॉपर care इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनको प्रॉपर पता नहीं होता है कि एक छोटे बच्चों की care जो है या जो डिलीवर्ड बेबी से लेके पंद्रह दिन के बच्चों की जो है नर्सिंग अब उनकी care कैसे की जाती है। तो आज की इस वीडियो में मैं कंप्लीट डिटेल आपको बताने वाला हूँ कि छोटे बच्चे जो कि डिलीवरी के बाद से लेके आने वाले दस से पंद्रह दिन आप उनकी care कैसे कर सकते हैं ताकि इस टाइम पीरियड में आपके पास जो है rabbit के बच्चे ना मरे। तो दोस्तों, जो आज का जो वीडियो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग आप लोगों के लिए होने वाला है। तो यार वीडियो को ना अभी इसे लाइक कर दो और चैनल को Subscribe नहीं किया हो तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, क्योंकि ऐसे rabbit से रिलेटेड हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग कंटेंट मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोनू और स्वागत करता हूं आप सबका Unnati rabbit and dog care में। तो चलिए जान लेते हैं सबसे पहले कि आखिर ऐसे छोटे जो बच्चे होते हैं उनमें क्या रीजन्स होते हैं जिसकी वजह से rabbit के छोटे बच्चे मर जाते हैं। तो सबसे नंबर वन जो रीजन होता है दोस्तों वो होता है कि डिलीवरी के बाद जो है प्रॉपर नेस्टिंग नहीं करने के वजह से जो है बहुत सारे rabbit के बच्चे जो है मर जाते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि जो फीमेल rabbit होती है नेस्टिंग नहीं करती है, ठीक है, नेस्ट वगैरह प्रिपेयर नहीं करती, कुछ बाल वगैरह अपने नहीं निकालती कि इधर उधर से कुछ भी इकट्ठा करके कोई नेस्ट प्रिपेयर नहीं करती और अपने बच्चों को सिंपली डिलीवर कर देती है। अगर उस टाइम पे बहुत ज़्यादा गर्मी या बहुत ज़्यादा सर्दी हो तो ऐसे में भी आपके जो rabbit के बच्चे होते हैं वो गर्मी और सर्दी लगने की वजह से जो है मर जाते हैं कई बार। तो ऐसा अगर आपकी फीमेल भी कर रही है तो उस उस, उस जगह पे आपको ध्यान रखना चाहिए उसकी डिलीवरी के टाइम पे, और आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा care करने की ज़रूरत है। तो अगर आपकी फीमेल ऐसा करती है और नेस्ट वगैरह प्रिपेयर नहीं करती तो आपको उसके लिए पर्टिकुलर एक नेस्ट तैयार करना है और उसमें बच्चों को रखना है और बच्चों को जो है फीमेल से दूर रखना है, सिर्फ फीडिंग कराने के लिए फीमेल के पास लेके जाना है। दूसरी जो सबसे बड़ी वजह होती है छोटे बच्चों को मरने की, उसकी जो रीज़न है वो ये है कि बहुत सी बार हम ऐसी जगह rabbit को रखते हैं जहाँ पे इजीली जैसे कि चूहा आ जाता है या चींटी वगैरह आ जाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो rabbit बच्चे देता है, बच्चे देने के तुरंत बाद या तो उनको चूहे एक से दो दिन के अंदर चूहे खा जाते हैं या फिर चींटियाँ वगैरह उन पर आ जाती है, और इस वजह से भी जो rabbit के बहुत सारे छोटे बच्चे होते हैं वो कई बार हमारे पास देखने को मिलता है कि वो मर जाते हैं या उनको किसी तरह की प्रॉब्लम होकर वो आगे जाके मर जाते हैं। तो आप इस यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको care करने की ज़रूरत है। अगर ऐसी कोई जगह है या जहाँ पे चींटी वगैरह आ सकती है या चूहे वगैरह आके आपके rabbit के बच्चों को खा सकते हैं तो उस चीज़ का आप जो है विशेष तौर पर ध्यान रखें। तीसरा जो सबसे बड़ा रीज़न है दोस्तों वो है कि हम जो बहुत सी बार क्या करते हैं कि rabbit को है ना ग्रुप में रखते हैं, यानी कि जो है कॉलोनी सिस्टम में rabbit रखते हैं, खुले हुए rabbit रखते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे rabbit एक साथ इकट्ठा रहते हैं। ऐसे में जो फीमेल rabbit बच्चे देती है तो वो कहीं एक कोने में या किसी एक स्पेसिफिक जगह पे जाके बच्चे दे देती है। लेकिन बच्चे देने के तुरंत बाद क्या होता है कि जो मेल rabbit उसके साथ में होते हैं वो भी उसके साथ ब्रीडिंग करने के लिए उसके पीछे पीछे दौड़ते हैं, उसके पीछे भागते हैं। ऐसे में कई बार जो छोटे बच्चे होते हैं वो rabbit के और फीमेल rabbit के, मेल और फीमेल rabbit के जो पैर बच्चे rabbit होते हैं उनके पैरों के नीचे आके कई बार वो मर जाते हैं, और इस वजह से भी कई बार आपने देखा होगा कि rabbit के छोटे बच्चे जो है मर जाते हैं। तो आपको यहाँ पे क्या सावधानी बरतनी है कि जब भी कभी आपकी कोई फीमेल rabbit बच्चे देने वाली हो और आपने इकट्ठा यानी कि ग्रुप में rabbit रखे हो, तो जो ऐसी फीमेल हो जो बच्चे देने वाली हो आने वाले दो से चार दिन में, या जो नेस्टिंग करना चाहिए स्टार्ट कर दिया हो, जो अपने बाल निकालना स्टार्ट कर दिया हो, उस फीमेल rabbit को आप कंप्लीटली अलग कर दें। उसको चाहे तो आप केज में रख सकते हैं अलग से, या फिर आप चाहें तो उसको अलग से किसी रूम में या अलग से ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ दूसरे कोई rabbit ना हो, ना मेल ना फीमेल। तो वहाँ पे भी आपके rabbit को जो आने वाली ऐसी कोई प्रॉब्लम है वो आगे जाके आपकी सॉर्ट आउट हो जाएगी और आपके rabbit के बच्चे नहीं मरेंगे। दोस्तों इसके अलावा जो एक और प्रॉब्लम आपको अधिकतर देखने को मिलती है वो होती है जो फीमेल rabbit जो है बहुत सी बार फीडिंग नहीं करवाती। अब इसके जो है फीडिंग नहीं करवाने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। जैसे कि पहला रीज़न ये होता है कि कई बार क्या होता है कि फीमेल rabbit कुछ ऐसी निकल जाती है जो अपने बच्चों की प्रॉपर care नहीं करती है, यानी कि वो प्रेग्नेंट होकर डिलीवर डिलीवर तो कर देती है लेकिन बच्चों की care नहीं करती, बच्चों को प्रॉपर फीडिंग नहीं करती। तो ऐसे में क्या करना है, आपको ये देखना है कि आपके बच्चों ने जो है फीड किया है कि नहीं किया है, यानी कि उनको दूध पिलाया कि नहीं पिलाया। तो आप बच्चों को उठा लें अपने हाथ में और जैसे आप उठा के उनको देखेंगे तो उनका पेट जो है पूरा बलून जैसा आपको फूला हुआ दिखाई देगा। अगर ऐसा नहीं दिखाई देता है तो आपको समझ लेना चाहिए कि जो है बच्चों को फीडिंग नहीं करवाया। तो ऐसे में आप फीमेल rabbit को पकड़ के और फोर्सफुली भी फीडिंग करवा सकते हैं। दूसरा क्या होता है कि एक और रीज़न होता है rabbit इसलिए भी फीडिंग नहीं करवाता कि बहुत सी बार क्या होता है उसकी बॉडी में जो है प्रॉपर दूध जो है बनता नहीं, यानी कि दूध जनरेट नहीं होता, और जब उसको बराबर दूध आता नहीं है तो वो अपने बच्चों को प्रॉपर फीडिंग नहीं करवा पाती, और फीडिंग करवाती भी है तो बच्चों का पेट नहीं भर पाता है। तो इस कंडीशन में आपको दो काम करने होते हैं। एक तो प्रॉपर जो आपको फीमेल rabbit होती है उसको बढ़िया से बढ़िया डाइट देनी होती है, उसको अच्छी डाइट दें ताकि जो है बच्चों को बहुत अच्छे से दूध पिला सके, और साथ ही उसको जो है ना कैल्शियम देना आप स्टार्ट करते हैं। ये मैं अक्सर आपको बताता रहा, आप डिलीवरी से सात आठ दिन पहले कैल्शियम देना स्टार्ट करें और डिलीवरी के जो है आठ से दस दिन बाद तक उसको प्रॉपर कैल्शियम एक एम एल रोजाना देते रहे, तो उससे भी क्या होगा उसकी बॉडी में बराबर दूध जनरेट होगा और वो अपने जो है बच्चों को प्रॉपर फीडिंग करवा देगी। और इसके अलावा क्या है कि आपको एक और रीज़न होता है बहुत सी बार कि फीमेल rabbit जो है बच्चों को इसलिए भी बहुत सी बार आपने देखा होगा कि फीमेल rabbit कई बार जो होते हैं ना कि बच्चे देने के बाद मर जाती है। तो ऐसी कंडीशन में आपको भी बच्चों को जो है दस से बारह दिन के अंदर बच्चे मर जाते हैं प्रॉपर फीड ना होने की वजह से। अब उस ऐसे बच्चों को आपको क्या करना है कि जिनकी माँ मर गई हो या बहुत सी बार जो है फीमेल rabbit फीड नहीं करा रही हो या उसके अंदर दूध नहीं बन रहा हो, तो ऐसे बच्चों को जो है आप बाहर से भी दूध पिला सकते हैं, उनको अलग से भी दूध दे सकते हैं। तो उसके लिए मैंने है ना अभी एक प्रीवियस वीडियो जो बनवाया था वो आप जाके देख लें, उसको रेफर करें, उसमें आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कि छोटे बच्चों को अगर माँ दूध नहीं पिला रही या माँ मर गई हो तो आप उनको किस तरह से जो है फीडिंग करवा सकते हैं, किस तरह से दूध पिला सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ छोटे मोटे रीजन्स होते हैं जिनकी वजह से आपने अक्सर देखा होगा कि आपके 10 से 12 दिन के बच्चे मर जाते हैं। इसके अलावा इसके इससे बड़े बच्चे भी बहुत सी बार आपने देखा होगा कहीं अलग अलग एजेज में जाके बच्चे मर जाते हैं, जैसे 25 से 30 दिन के बच्चे मोस्टली आपके पास जो है कई सारे व्यूवर्स के पास मर जाते हैं। जैसे कि एक प्रॉब्लम उसमें आती है जो आगे के पैर आगे और पीछे के पैर ऐसे पीछे करके और छटपटा के जो बहुत से बार rabbit के बच्चे वो मर जाते हैं। तो उसके लिए मुझे ना एक सेपरेट वीडियो बनाना पड़ेगा, तो मैं नेक्स्ट वीडियो आपको लिए बना दूंगा कि क्यों आखिर ऐसे जो बच्चों में डेथ की वजह से क्या होती है, जिसकी वजह से आपके जो है rabbit के अच्छे खासे बच्चे जो हैं पंद्रह से बीस दिन बाद या पच्चीस दिन तीस दिन बाद जो है मरना शुरू हो जाते हैं और एक एक करके कई सारे बच्चे मर जाते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि आखिर क्यों rabbit के छोटे बच्चे जो हैं मर जाते हैं अक्सर जो है पैदा होने से लेके आने वाले पंद्रह दिन के अंदर, और ऐसे छोटे बच्चों के आपको किस तरह से और कैसे care करनी है वो आपको समझ में आ गया हो। तो वीडियो को जो है लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपने पेट rabbit का ख्याल रखिए। Take care, bye bye, keep sharing, keep smiling.